अस्सलाम वालेकुम, good morning friends, welcome back to my channel. दोस्तों मैं SHAHEEN HASAN आपकी दोस्त आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही स्पेशल और इम्पॉर्टेंट वीडियो, क्योंकि दोस्तों अभी अप-, अप्रैल जो है स्टार्ट हो चुका है और सारे ही लोग जो हैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं।
क्योंकि
इनफैक्ट मैं तो हमेशा एक्साइटेड रहती हूँ दोस्तों ONPASSIVE को लेकर के, और रहना भी चाहिए क्योंकि आज आप इतनी बड़ी कंपनी के ब्रांड एम्बेसडर बन चुके हैं तो आपको हमेशा एक्साइटेड मोड में रहना चाहिए ताकि भी लोगों का एक खुशी का माहौल बना रहे। क्योंकि ONPASSIVE में दोस्तों आपको एक चीज़ बता दूँ, हर चीज़ यहाँ पर अनलिमिटेड है। अगर फ्रेंड्स आप नोट करें कि अगर आप किसी भी कंपनी में हैं तो वहाँ पर चीज़ें लिमिटेड होती हैं, लेकिन यहाँ पर लिमिटेड को अनलिमिटेड करने के लिए मिस्टर ऐश ने एक बीड़ा उठाया, जो कि आप देख रहे हैं कि पूरी दुनिया के लिए आज मिस्टर ऐश जो है ह्यूमैनिटी के लिए काम कर रहे हैं। मिस्टर ऐश ने ONPASSIVE को बिल्कुल इस तरह से डिज़ाइन किया है कि वहाँ पे हर चीज़ अनलिमिटेड है। जैसे कि फॉर एग्जांपल के तौर पे अगर हम बात करें यहाँ पे दोस्तों आपकी वैल्यू अनलिमिटेड है। आप क्योंकि ONPASSIVE दिल से बनाई जा रही है, हमेशा हम इसीलिए बात करते हैं। यहाँ पे जितने भी प्रोडक्ट्स हैं आपने देखा कितने सारे प्रोडक्ट्स हैं। अदर कंपनीज में एक दो तीन प्रोडक्ट्स हो सकते हैं, बस यहाँ पर फिफ्टी प्लस प्लस प्रोडक्ट्स हैं तो वो भी अनलिमिटेड है। यहाँ पर दोस्तों आने वाले टाइम में आपको अनलिमिटेड वेल्थ भी मिलने वाली है। सो दोस्तों इस वीडियो में आखिर तक जरूर बने रहिएगा। कुछ सवालों के जवाब हम यहाँ पर बात करेंगे हमारे founders के हैं और उन सब के जवाब दिए हमें सोर्स बिहाइंड द फोर्स।
जो कि हमारे
जी हाँ दोस्तों, दिए जवाब हमें gursminder सर ने, तो वीडियो में आखिर तक जरूर बने रहिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को हिट करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा ताकि लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले।
दोस्तों अभी हमारे
मेरे पास एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आया है, वो ये है कि हमारे किसी फाउंडर ने जो है वो कैंसिल बटन तो क्लिक कर दिया है, लेकिन उनका ओ founders में लॉगिन भी नहीं हो पा रहा है। ऑब्वियस है कि उन्होंने कैंसिल बटन क्लिक करा है तो ओ फाउंडर उनका लॉगिन नहीं हो रहा है, बट the thing is उनका ओ ई एस यानी कि हमारा onpassive ecosystem में वो लॉगिन कर पा रहे हैं। तो सवाल ये है कि क्या वो आईडी टर्मिनेट हो गई है या नहीं, अभी ये चीज़ पता नहीं चल पा रही है।
सो फर्स्ट
फर्स्ट ऑफ ऑल तो दोस्तों आपको ये देखना है कि आपको कंपनी से क्या मैसेज आया है। आपको कैंसिल बटन क्लिक करने के बाद अगर आप लॉगिन भी कर पा रहे हैं तो भी आपको कंपनी से कोई ना कोई मैसेज आया होगा और आपको उस मैसेज में लिखा होगा कि आईडी टर्मिनेट हुई है या नहीं। और क्लियरिटी अगर आपको चाहिए तो आप जो है सपोर्ट में मेल डाल करके पूछ सकते हैं, जैसे कि आपने यहाँ पर सवाल पूछा। लेकिन एक चीज़ और है दोस्तों, ओ ई एस में अगर आप जा करके ओ फाउंडर में लॉगिन करें तो शायद आप वहाँ देख पाएंगे कि वहाँ पर क्या हो रहा है, क्योंकि सब लोग जो हैं ओ ई एस से ही लॉगिन करें आने वाले टाइम में। मिस्टर ऐश ने भी कहा है कि आप ओ ई एस में जाके ओ फाउंडर लॉगिन कीजिए। और जैसे कि बताया gursminder सर ने कि अगर आप ओ ई एस में लॉगिन कर पा रहे हैं अगर कैंसिल बटन के बाद भी, तो it means आपको कोई शायद प्रॉब्लम आने वाली नहीं है, आपकी आईडी टर्मिनेट नहीं हुई होगी। लेकिन फिर भी आप क्लियरिटी के लिए, आ, सपोर्ट में मेल डालिए और वहाँ से टिकट जनरेट करके पूछ लीजिए। फ्रेंड्स, हमारे फाउंडर्स को हम लोग हमेशा कहते हैं कि आप वेबिनार में कंटिन्यूसली बने रहा करिए, खासकर जो गुरस्मिंदर सर का क्वेश्चन आंसर सेशन होता है या रेड सर का क्वेश्चन आंसर सेशन होता है, उनमें अगर आप रहेंगे तो दोस्तों आपके ये सवाल छोटे छोटे नहीं आएंगे। जैसे कि एक क्वेश्चन आया कि हमारी दो आईडी हैं या कि ये हमारी मल्टीपल आईडीज़ हैं, कुछ आईडीज़ का पासवर्ड हम भूल गए हैं या हमारे पास नहीं लिखा हुआ है, कोई कोई आईडी तो हम लॉगिन कर पा रहे हैं लेकिन कोई नहीं कर पा रहे हैं। तो दोस्तों उसके लिए सिंपली आपको जा करके जो है आपको सपोर्ट में मेल डालना है और आपके अपने ब्लेसर को बोलना है कि वो आपके लिए एक मेल डालेंगे और वहाँ से वो आपका पासवर्ड जनरेट करा देंगे। आखिर में बात करेंगे दोस्तों, वीडियो बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, एक दो ऐसे क्वेश्चन है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन पहले हम छोटे छोटे क्वेश्चन ले रहे हैं ताकि आपको क्लियर होता जाए। तो अभी सवाल ये आ रहा है कि आईडी हमारा नाम जो है सिंपली एक ही नाम है, जैसे कि फॉर एग्जांपल मेरा नाम सिर्फ शाहीन है आईडी प्रूफ में, तो क्या हम फर्स्ट नेम और सेकंड नेम दोनों में शाहीन लिख सकते हैं?
में हमारा
बिल्कुल ठीक बात है दोस्तों, आप बहुत ही आसानी के साथ अगर फर्स्ट नेम और सेकंड नेम में आप लिख रहे हैं तो आप शाहीन लिख सकते हैं, मतलब कि जो भी आपका नाम है आप वहाँ पर वो लिख सकते हैं।
फ्रेंड्स आपको
याद होगा दो दिन पहले मैंने आपको एक क्वेश्चन आंसर सेशन का एक वीडियो दिया था, उसमें मैंने आपको बताया था कि कुछ लोग जो हैं वो सुसाइड करने की कोशिश कर रहे हैं। दोस्तों वो क्यों? वो ONPASSIVE रीज़न नहीं है। एक्चुअली अभी एक और क्वेश्चन आया हमारे पास कि ईमेल आईडी और पासवर्ड है किसी फाउंडर के पास और वो बंदा जो है वो सब कुछ छोड़ छाड़ के जो है चला गया क्योंकि वो दो करोड़ के कर्ज में डूबा हुआ था। अब आप सोचिए इसमें ONPASSIVE का क्या दोष है? अगर आपने इतना कर्ज कहीं से ले रखा है, और ये तो है नहीं दो करोड़ बहुत बड़ा अमाउंट होता है, दो या चार करोड़ जो भी उन्होंने बताया तो वो बहुत बड़ा अमाउंट है। क्या आपने तीन चार साल में चार करोड़ आपने लोन ले लिया? Not a वे। मतलब ये आप सोचिए कि ऐसा भी होता है कि लोग इस तरह से एक्टिविटीज़ कर रहे हैं और फिर ब्लेम जो है आप ONPASSIVE को दे रहे हैं। तो दोस्तों ONPASSIVE का इसमें कोई दोष नहीं है, आपके खर्चे आप कम कीजिए। अभी आप सिंपली जा करके जो है जिनको भी अभी आईडी पासवर्ड की प्रॉब्लम आ रही है, अब मैं उनके लिए बोल रही हूँ कि आप जो है जा करके ऐसे अगर कोई इशू आ रहे हैं तो आप अपने सपोर्ट में मेल डालिए, अपने ब्लेसर से मेल डलवा दीजिए और ख़ुद भी डाल दीजिए, तो आपको वहाँ से ये प्रोसेस आप पूरा लिख दीजिएगा कि इस इस तरह से वो बंदा नहीं है हमारे पास, तो आईडी आपके पास है उनकी ईमेल, आप उसका पासवर्ड जो है वो जनरेट करा सकते हैं। अभी दोस्तों मुझे समझ में ये नहीं आता है कि किस तरह के हमारे फाउंडर्स हैं। मुझे एक फाउंडर का मेल मैसेज आता है कि मैम आप इतने सारे अपडेट दे रहे हो, आप ये दे रहे हो, बुर्ज खलीफा दे रहे हो, ये ना वो ना, दुनिया भर के जो भी हमारे अपडेट्स रहते हैं। देखिए दोस्तों मैं हमेशा बात करती हूँ, जो अपडेट हमें ऊपर से मिलते हैं या सीनियर लीडर से मिलते हैं वही हम आपको दे सकते हैं। मैं अपने मन से तो नहीं बोल सकती ना कि आपको कल से पैसा आएगा या आपको परसों से पैसा आएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जब तक मिस्टर ऐश नहीं बताएंगे हम आपसे इस बारे में कुछ नहीं कह सकते। लेकिन मुझे पता है आप लोग यही सुनना चाहते हैं कि पैसा कब से आएगा। बिल्कुल सही बात है कि आप लोग इंतज़ार कर रहे हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप जो है हमें मैसेज करके ऐसे बोल रहे हैं, क्योंकि मेरे पास पर्सनली उन्होंने मुझे मैसेज करा, I don't know कौन थे क्योंकि नंबर भी नहीं है मेरे पास, बट इस तरह के मैसेजेस आते हैं। तो दोस्तों आप सोचिए आप इतनी बड़ी कंपनी में हैं, इतने सारे प्रोडक्ट्स बन रहे हैं, उनको खुद सोचना चाहिए कि आज वो कहाँ पर स्टैंड करते हैं। यानी कि अभी हम वैल्यू की बात कर रहे थे, इतनी ज़्यादा आपको वैल्यू मिली है, उसके बाद आपके ये सवाल होते हैं।
अब देखिए
एक और इंटरेस्टिंग बात देखिए, हमारे फाउंडर्स ऐसे हैं दोस्तों जिनको रिफंड चाहिए, वो दूसरे के घर जाके ब्लेसर को जाके धमकी दे रहे हैं कि हमारे जो हैं पैसे वापस दिलाइए, हमको रिफंड चाहिए। दोस्तों अगर ऐसा कुछ है तो आप सिंपल जा करके सपोर्ट में मेल डालिए, आप कैंसिल बटन को क्लिक कीजिए, आपका रिफंड आपको मिल जाएगा।
क्योंकि उनका कहना
कहना यह है कि हमें onpassive का पैसा नहीं चाहिए, जितना पैसा हमने लगाया है हमें उतना पैसा दे दो। तो आपको सिंपल जो है अपने ओ फाउंडर में जाना है, कैंसिल बटन को क्लिक करना है, सपोर्ट में मेल डालनी है, वहाँ पे आप सिंपल लिख दीजिए मुझे अपना रिफंड चाहिए, मैंने कैंसिल बटन क्लिक कर दिया है, तो आपको हफ्ता दस दिन पंद्रह दिन में आपका रिफंड मिल जाएगा।
लेकिन किसी
किसी को आप इस तरह से जाके परेशान करें ये गलत है, क्योंकि दोस्तों आपको पता है कि जो आपका ब्लेसर है उसने आपके लिए अच्छा ही सोचा होगा, तभी आज आपको वो onpassive में लेकर के आए। मैं एक बार फिर से बोलूँगी दोस्तों, जो लोग अब तक onpassive में हैं या जब से भी हैं, आज से कल से जब से भी आपने आईडी ली है तब से आज तक दोस्तों आपने सिर्फ पेशेंस रखे हैं। थोड़ा सा पेशेंस आप और रखिए, क्योंकि पेशेंस रखने से दोस्तों बड़े-बड़े काम हो जाते हैं। क्योंकि क्या होता है, अगर कोई इमीडिएट रिएक्शन देता है तो उससे काम बहुत सारे ख़राब भी हो जाते हैं। तो थोड़ा सा पेशेंस रखिए, जब तक जो चीज़ आपको नहीं आती है उसके लिए आप किसी को भी गाइड मत कीजिए। अगर मान लीजिए मुझे नहीं आता था ये प्रोसेस तो मैं आपको गाइड नहीं कर सकती थी, बट मुझे पता है कि हमें इस तरह से प्रोसेस अप्लाई करना है और रिफंड लेना है, तो वो मैंने आपको गाइड कर दिया। तो लेकिन जब तक आपको कोई चीज़ नहीं आती तो प्लीज़ आप आगे किसी को भी गाइड मत कीजिए।
और अब जो सवाल है दोस्तों वो बहुत इंपॉर्टेंट है गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के जो है बहुत सारे लोगों के कॉल्स आ रहे हैं हमारे पास भी कि मैम पैसे को लेकर के हमें आने वाले टाइम में कोई प्रॉब्लम तो नहीं आएगी। और क्वेश्चन आंसर सेशन में भी दोस्तों ये क्वेश्चन आया था, तो उसके लिए बहुत ही आसानी से मैं आपको बता देती हूँ। onpassive दोस्तों पूरी तरह से लीगल है, और जब लीगल चीज़ पे आप काम करते हैं तो वहाँ से पैसा भी लीगल ही आता है। मतलब कि ऐसा नहीं है कि आपको कोई दो नंबर का पैसा आ रहा है, आपको यहाँ पे लीगल है कंपनी तो सब कुछ लीगल है यहाँ पे। तो अलग-अलग कंट्रीज़ के दोस्तों अलग-अलग रूल्स हैं, ये बात हमने आपको पहले भी बताई। इसमें आप एक चीज़ कर सकते हैं, अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं तो आप अपनी वाइफ के नाम पर जो आपने वो आईडी ली हुई है आप उसमें ट्रांसफ़र कर सकते हैं, या फिर आप उनके नाम का अकाउंट खुला के उसमें डाल सकते हैं पैसा।
इसीलिए दोस्तों देखिए onpassive में भी केवाईसी यानी कि ओ केवाईसी जब होगा हमारा तो सिर्फ उन्हीं लोगों का होगा जो कि जो है पेमेंट रिसीव करेंगे। तो आप अपनी वाइफ की केवाईसी कर सकते हैं। साथ में अगर आपका बताया कि अगर आपका बच्चा छोटा है, आपका कोई रिलेटिव है, आप उसके साथ भी जो है अगर आपको उस पर ट्रस्ट है, आप उसके अकाउंट में भी पैसा डाल सकते हैं। तो इंडिया के लोगों के लिए बहुत ही स्पेशल बताया गुरस्मिंदर सर ने कि हम इंडिया के लोगों के लिए जो है काफ़ी हेल्प करेंगे। उसमें क्या है कि स्पेशली टैक्स कंसल्टेंट को हम यहाँ पर लेकर के आएंगे जो कि हमें लीगल एडवाइस देंगे कि हम उसमें क्या कर सकते हैं और क्या नहीं। अच्छा, पूरे इंडिया में या फिर अदर कंट्रीज़ में जो है सब जगह कंट्रीज़ में अलग अलग रूल्स हैं कि आपको पैसा कहाँ से आ रहा है।
कर सकते।
सबसे बड़ा मैटर ये होता है कि पैसा कहाँ से आ रहा है, आपके अकाउंट में कितना ट्रांसैक्शन हो रहा है। तो मोड ऑफ पेमेंट क्या रहेगा दोस्तों, आपका ऑनलाइन पेमेंट है, क्योंकि यहाँ पर आप एक passive income जनरेट कर रहे हैं। तो इंडिया के रूल्स कुछ अलग हैं, तो हम लोग कोशिश कर रहे हैं, हमारी Gursminder सर ने बताया कि हैदराबाद ऑफिस से भी जो फाइनेंशियल एडवाइज़र हैं हम उनसे भी कहेंगे वो हमें गाइड करें कि पैसे को किस तरह से रूटीन में लेकर के आना, पैसा किस तरह से कहाँ पर हम उसको सेट कर सकते हैं। देन बिल्कुल भी आप लोगों को पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ही ईजीली ये सारी चीज़ें हो जाएंगी। बट पहले वेट कीजिए, पेशेंस रखिए, थोड़ा पैसा आने दीजिए। सो फ्रेंड्स, जब तक आप लोग सक्सेस नहीं हो जाएंगे, मीन्स जब तक कि आप लोगों की जेब में पैसा नहीं डल जाएगा, तब तक हम लोग आपको सक्सेसफुल बनाने में जो है पूरी हेल्प करेंगे, लीगली, मॉरली, फिजिकली, एथिकली। तो आप बिल्कुल भी इस चीज़ को लेके परेशान ना हो। पैसे को किस तरह से खर्च करना है, यहाँ तक कि आपको ये भी बताया जाएगा, क्योंकि पैसा आता है तो दोस्तों बहुत सारी चीज़ों को साथ लेकर आता है। सो बिल्कुल पॉजिटिव रहें दोस्तों, स्टे ट्यून, लगातार अपडेट्स के लिए मेरे चैनल पर बने रहें, बैक ऑफिस में ज़रूर विजिट करते रहें, दो से तीन बार बैक ऑफिस ज़रूर लॉग इन करें ताकि latest updates आपको लगातार मिलते रहें। Thank you so much, bye bye, take care.